हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं RanKplus the learning app. My dear all student, आज आप लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताने जा रहा हूं कंपटीशन exam के व्यू से। क्या बताने जा रहा हूं, ये जो फैक्ट्स है सर, ये फैक्ट रिलेट करता है पैरासाइटोलॉजी सब्जेक्ट से। किस सब्जेक्ट से है? पैरासाइटोलॉजी को। अब एक क्वेश्चन मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं। एक्चुअल में जो हम लोग ऐप पर पढ़ रहे हैं लैब फाउंडेशन बैच में, वो पैरासाइटोलॉजी अब ऑलमोस्ट कंप्लीशन की ओर है, और कंप्लीट होने के बावजूद एक क्वेश्चन जो था वो स्टूडेंट ने नितिन सर को सेंड किया था। हमने उसको जब देखा, क्वेश्चन जब उन्होंने मुझे फॉरवर्ड किया तो मेरा दिमाग सन रह गया। मतलब ये बताता है कि examiner can ask a question beyond of his और हर लिमिट। एग्जामिनर जो है क्वेश्चन कहीं से भी पूछ सकता है और कुछ भी पूछ सकता है, ये मैं हमेशा कहता हूं, और उसका ये जीता जागता उदाहरण है। हमने पूरी पैरासाइटोलॉजी फिनिश कर ली, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिला उसमें। क्यों? Because of इसको I totally I am telling you honestly कि I was totally ignore this question. Books में मैं जब रिवीजन कर रहा था आप लोगों को पढ़ाने के लिए, तो मैंने इसको देखा था, बट मुझे नहीं लगा कि ये क्वेश्चन भी पुटअप किया जा सकता है। इसीलिए जब पढ़ाता हूं तो हमेशा हर एक चीज क्लियर करता हूं, ताकि क्वेश्चन, और बताता भी हूं कि हर एक चीज क्लियर करके रखो भी, क्वेश्चन कहां से पूछ जाएगा कोई नहीं पता है। तो एमसीक्यूज रटने से इसीलिए कोई क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाता है। देखिए क्वेश्चन क्या है, फिर इसका जो आंसर है बहुत ही डिटेल में, ताकि इसको फिर आप कभी मत भूलना, ऐसा आपको भी बता दूंगा। तो एक बार वीडियो को देखिए। देखिए इस लेक्चर में मैंने क्या बताना चाह रहा हूं आपको। एक क्वेश्चन पूछा गया है, किस exam का है मुझे नहीं पता, स्टूडेंट ने बताया भी नहीं कि किस exam का पूछा गया, बस उसने स्क्रीनशॉट सेंड किया था। क्वेश्चन ने पूछा है कि all are bile stained egg except, नीचे कुछ पैरासाइट का एग्जाम्पल दिए गए हैं। वो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि नीचे जो पैरासाइट का नाम दिया गया उसमें से कौन सा पैरासाइट है जिसका एग जो है सर, जिसका एग जो है वो बाइल स्टैंड नहीं है। ये देखिए एक वर्ड में लिख रहा हूं, बाइल स्टैंड। बाइल स्टैंड का मतलब क्या है? बाइल जूस जो हमारे गॉल ब्लैडर से निकलता है वो ड्यूडेनम में जाके इंटेस्टाइन में मिल जाता है बिलियरी डक्ट के थ्रू, ठीक है सर। तो अब कोई भी इंटेस्टाइनल पैरासाइट रहता है, चाहे वो ट्रेमाटोड्स हो, नेमाटोड्स हो, कोई भी पैरासाइट हो या केस्टोड हो, तो वो अगर एग को रिलीज, सभी पैरासाइट ऑलमोस्ट एग कहाँ रिलीज करते हैं? हमारे इंटेस्टाइन में करते हैं। ऑलमोस्ट पैरासाइट जो है इंटेस्टाइन में एग को रिलीज करते हैं। तो जो बाइल जूस गया है हमारे इंटेस्टाइन में, गॉल ब्लैडर से होते हुए, लिवर के, के गॉल ब्लैडर से होते हुए इंटेस्टाइन में, वो बाइल जूस जो है वो इनके पैरासाइट के एग जो अंडे होते हैं उनको भी स्टेन कर देता है, और स्टेन करके उनके अपीयरेंस जो है वो येलो कलर का बना देता है या गोल्डन कलर का बना देता है, चमकता हुआ। ठीक है सर, किस कलर का बना देता है? येलो या गोल्डन कलर का बना देता है, येलो या गोल्डन कलर का। तो बस क्वेश्चन यही पूछ रहा था कि कौन सा ऐसा पैरासाइट है जिसका एग जो है, इन ये चार जो ऑप्शन दिए गए इन चारों में से किसका एग जो है वो बाइल जूस से स्टैंड नहीं होगा।
Question typical है, हमें समझने में थोड़ा सा याद करने में भी लगेगा कि अब कौन सा ऐसा पैरासाइट है भाई। एग्जाम्पल में चार दिए गए, ऑप्शन नंबर ए उसने स्क्रीनशॉट ऐसे कर दिया था तो ऑप्शन नंबर ए हिडन हो गया। मैं लिख देता हूं, ऑप्शन नंबर ए में है सर टेनिया, कौन सा दिया हुआ है, टेनिया लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर बी है Trichuris trichiura, option number C है hookworm and option number D है एस्कैरिस लम्ब्रिकोइड्स। हुकवर्म में दो पैरासाइट आते हैं, Ancylostoma duodenale and Necator americanus. Hookworm में दो पैरासाइट आते हैं, अनसाइक्लोस्टोमा, मैं नीचे में लिखता हूं, वहां पे अट नहीं रहा है, आएगा नहीं, अनसाइक्लोस्टोमा ड्यूडेनाली। हम लोग पैरासाइट तो बहुत अच्छे से पढ़े हैं, बड़ी ये सारी चीज पढ़ चुके हैं एकदम डिटेल में ऐप पे, जैसा कि आप लोगों को पता भी होगा। और दूसरा आता है नेक्टोर अमेरिकेनस। तो इसमें तो सर करेक्ट आंसर बताया हुआ है कि हुकवर्म जो है वो आपको बाइल स्टेन, यानी हुकवर्म के जो एग होंगे, चाहे वो एनसाइक्लोस्टोमा ड्यूडेनाली हो, नेक्टोर अमेरिकेनस हो, इसका जो एग होगा वो बाइल स्टेन नहीं होगा। बट हम ऐसा याद कैसे रख सकते हैं कि कौन सा पैरासाइट का बाइल स्टैंड होगा कि कौन सा का नहीं होगा? मेन फैक्ट्स आज के क्लास का यही है, और वो आपको आज याद करके भेजूंगा, आप पूरे जीवन में इस बात को नहीं भूलोगे। ठीक है सर, एक अब आपको पिक दिखा रहा हूं, इस पे आऊंगा थोड़ी देर में, ठीक है। अब आपको सामने एक पिक है, यहां मैंने लिस्ट बनाया हुआ है कि parasite with the bile stained egg, वो सारे पैरासाइट का मैंने यहां नाम लिखा हुआ है, जो कि जिनके एग, जिनके अंडे जो हैं बाइल जूस से स्टैंड हो जाते हैं। यहाँ सात सेवन पैरासाइट हैं। अब बोलोगे सर ये सेवन पैरासाइट का नाम कितना कॉम्प्लेक्स है याद करना, क्या याद हो पाएगा? चैलेंज के साथ कह रहा हूं कि अभी याद हो जाएगा। देखो याद करने के ट्रिक बता रहा हूं, सातों कैसे आप याद रखोगे। ये सात जो हैं इनके एक पैरासाइट से, इनके इस इन सातों पैरासाइट के एक जो है बाइल स्टेन से स्टेन होंगे, बाद बाकी जो भी पैरासाइट हैं उनके स्टेन नहीं होंगे। तो बस इनके याद रखो कि स्टेन वाले याद हैं तो नॉन स्टेंड वाले हमें ऑलरेडी याद रहेंगे, इसके अलावा जो रहेगा वो नॉन स्टेंड रहेगा। ठीक है, याद कैसे करना है? दो पहले आपको सात में से चार तो चुटकी बजाते के साथ याद हो जाएगा। कैसे? टेनिया और फैस्कियोला, ये दो आपको स्पीसीज याद रखना है, टेनिया स्पीसीज और फैस्कियोला स्पीसीज। टेनिया स्पीसीज में दो पैरासाइट होते हैं, Taenia saginata and Taenia solium. तो sir Taenia saginata as well as Taenia solium दोनों के दोनों जो है वो बाइल स्टैंड है। दो याद हो गए। दूसरा मैंने क्या याद रखने के लिए बोला था? फैस्क्योला याद रखने के लिए बोला था। फैस्क्योला में भी दो पैरासाइट होते हैं, Fasciola hepatica and Fasciola buski. चार याद हो गया, फैस्क्योला हिपैटिका और फैस्क्योला बस्की, चार पैरासाइट याद हो गए ना, Taenia saginata, Taenia solium, Fasciola hepatica, Fasciola buski, चार पैरासाइट याद हो गए। बच गए तीन, तीन में से दो और इजिली याद हो जाएंगे, चार याद हो चुके हैं। दो कौन कौन से? इस एक एस्केरिस लम्ब्रिकोइड्स और एक ट्राइच्यूरिस ट्राइचुरिया। एस्केरिस लम्ब्रिकोइड्स जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइनल पैरासाइट है। ये कहां पाया जाएगा आपको? स्मॉल इंटेस्टाइन में। इस तरीके से याद रखना।
एंड ट्राइचूरिस ट्राइचूरिया जो है वो लार्ज इंटेस्टाइन में पाया जाता है। आप इसको लिखोगे ना दो चार बार तो आपको बस याद हो जाएगा। इन दोनों को इस तरीके से याद रखो कि एक लार्ज इंटेस्टाइन में पाया जाता है, एक स्मॉल इंटेस्टाइन में पाया जाता है। छह याद हो गए नाम। स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन सा? एस्कैरिस लैम्ब्रिकोइड्स। लार्ज इंटेस्टाइन में कौन सा? ट्राइचूरिस ट्राइचूरिया। छह नाम याद हो गए। फिर से मेरे साथ बोलो छह के नाम क्या क्या है सर? पहले टेनिया सेजिनेटा, टेनिया सोलियम, ठीक है, फेस्क्यूला हिपेटिका, फेस्क्यूला बस्की, ठीक है, एस्कैरिस लैम्ब्रिकोइड्स स्मॉल इंटेस्टाइन में एंड ट्राइचूरिस ट्राइचूरिया लार्ज इंटेस्टाइन में। सिक्स नाम याद हो गए, हो गए ना, कहानी खत्म। एक जो है लास्ट वाला, उसको याद करने में थोड़ा सा आपको कॉम्प्लेक्सिटी फील होगी, जिसका नाम है क्लोनोर्चिस साइनेसिस। क्लोनोर्चिस साइनेसिस जो है ये एक चाइनीज लिवर फ्लुक्स है। कौन सा है सर? ये क्या काउज करता है? Chinese liver flukes. तो इसको इस तरीके से भी याद रख सकते हो, फ्लुक्स। आप फ्लुक्स, क्या मैं मिस्टेक कर रहा हूं इसको, आप इसको इस तरीके से भी याद रख सकते हो कि ये चाइनीज है, चाइनीज का कोई भरोसा नहीं, चले तो चांद तक नहीं तो शाम तक, बस ऐसे याद रखो। सातवें का नाम याद रखना है कि वो चाइनीज है, चाइनीज लिवर फ्लुक्स, हो गए ना सातों का नाम याद। बस चाइनीज वाले का थोड़ा नाम याद रखना, क्लोनो, मेरे साथ बोलो एक बार, क्लोनोर्चिस साइनेसिस, क्लोनोर्चिस साइनेसिस, इसको बस याद रखना, याद हो जाएगा। छह का नाम इजिली याद हो गया, सातवें का तीन चार बार लिखना वो याद हो जाएगा। ये सात पैरासाइट हैं जिनके एक जब इंटेस्टाइन में रिलीज होता है तो ये सब के सब क्या हो जाता है सर? बाइल स्टेंड होता है। इनके एग के ऊपर जो है वो बाइल जूस का स्टेनिंग जो है वो काम कर जाता है, गोल्डन या येलो कलर का कर देता है। रेस्ट ऑफ जो भी पैरासाइट है उनके स्टैंड नहीं होंगे। अब ऑप्शन में क्या दिया हुआ था? सबसे पहले टेनिया दिया हुआ था, टेनिया बाइल स्टैंड है सर, यस है। दूसरा ट्राइचूरिस ट्राइचूरिया दिया होता है, ट्राइचूरिया बाइल स्टैंड है, यस सर, यस सर। अभी थोड़ी देर पहले तो ट्राइचूरिस ट्राइचूरिया लार्ज इंटेस्टाइन में है सर, ठीक है। उसके बाद आता है फोर्थ वन ऑप्शन है एस्कैरिस लैम्ब्रिकोइड्स, एस्कैरिस लैम्ब्रिकोइड्स भी सर बाइल स्टैंड है सर, यस सर, एस्कैरिस लैम्ब्रिकोइड्स भी बाइल स्टैंड है स्मॉल इंटेस्टाइन में। हुक वॉर्म, हुक वर्म का नाम मैंने यहाँ नहीं मेंशन किया, मतलब अब इन चारों में से कौन सा है सर? एक हुक वर्म ही ऐसा पैरासाइट बच गया जो कि बाइल स्टैंड नहीं था, यानी कि हुक वर्म जो है इसके एक जो है वो बाइल स्टैंड नहीं होता है। और हुक वर्म में दोनों पैरासाइट का नाम याद रखना, एनसाइक्लोस्टोमा ड्यूडेनाले एंड नेक्टोर अमेरिकेनस। ये क्वेश्चन मुझे नहीं इग्नोर कर रहा था, बट अब मैं इसको आपको वीवीआईपी में लिख दिया।
क्योंकि ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो इस लेक्चर में बस यही चीज था, मुख्य आप लोगों को समझाना ये था, इसका नाम याद करवाना था क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट था, जो आपको मैंने सफल हो चुका हूं शायद। यदि आपको याद हो चुका होगा तो आप कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट करके जरूर बताएंगे। और विशेष रूप से मुझे ये समझाना था बस इस क्वेश्चन के एग्जाम्पल से कि एग्जामिनर जो है एग्जामिनेशन हॉल में किसी भी सब्जेक्ट से कुछ भी पूछ सकता है, तो आप केवल और केवल नोट्सियापा मत करो, नोटियापा मत करो और एमसीक्यूजियापा मत करो। मतलब कि नोट खाली पढ़ने, किसी ने नोट्स लिखा है उसको पढ़ने पे मत रहो, और किसी ने एमसीक्यूज बना के दे दिया उसको पढ़ने पे मत रहो, वरना फेल हो जाओगे। पढ़ना अब क्या है सर, पढ़ना हर एक टॉपिक को है, पढ़ना हर एक टॉपिक को किसी के वीडियो लेक्चर्स अगर आपके पास प्रेजेंट है तो उससे पढ़ो, बुक्स प्रेजेंट है तो उससे पढ़ो, ठीक है। इसके अलावा कोई भी सफलता नहीं दिलाएगा। होप सो आपको उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा एक सारी बातें जो मैं समझाने चाह रहा था। मिलते हैं नए लेक्चर में नए टॉपिक के साथ। Thank you, thank you so much.